एक बार एक चोटी सी बच्ची हाथ में मिट्टी की गुल्लक ले करके भागती हुई एक दवाईयों की दुकान पर गई वो काफी देर तक महाँ पर खड़ी रही लेकिन दुकानदार का ध्यान उसकी तरफ नहीं गया क्योंकि और भी बहुत सारे लोग खड़े हुए थे जितने भी लोग खड़े थे वो सब उस बच्ची की तरफ देखने लग गए और फिर उस दुकानदार ने उस बच्ची से पूछा बेटे आपको क्या चाहिए तो बड़े ही भोले पन से बोली कि मुझे एक चमतकार चाहिए ये सुनकर के दुकानदार को कुछ समझ नहीं ना ही वहाँ पर जो लोग थे उनको कुछ समझ में आया और सब उसकी तरफ देखने लग गए फिर दुकानदा ने बोला बेटे चमतकार तो यहाँ पर नहीं मिलता है तो बच्ची को लगा कि वो उससे जूट बोल रहा है तो बच्ची ने कहा कि मेरी गुलक में बहुत पै कई बार अपने पापा से पूछा लेकिन उन्होंने मुझे कुछ नहीं बताया उन्होंने बार बार यही कहा कि वो आजाएगा वो कल आजाएगा वो कल आजाएगा वो कल आजाएगा लेकिन वो आई नहीं रहा था तो मैंने देखा कि मम्मी रो रही है अब पापा मम्मी को कह रहे थे कि उसकी दवाईयों के लिए और उसके इलाज के लिए जितने पैसे चाहिए उतने मेरे पास में नहीं है अब उसको कोई चमतकार ही बचा सकता है तब मुझे लगा कि अगर मेरे पापा के पास में इतने पैसे नहीं भी है तो क्या हुआ मेरे पास में तो है तो मैं सब लोग खड़े हो करके उसको देख रहे थे थोड़े देर बाद उसने सारे पैसे अपने हाथ में खटे किये और बोली मेरे पास में पूरे 19 रुपए है वो जो आदमी वहाँ पर खड़ा था वो थोड़ा सा मुस्कुराया और बोला कि अरे तुम्हारे पास में तो पूरे पैसे है इतने का ही तो आता है चमतकार ये सुनकर के वो बच्ची बहुत खुश हो गई और बोली कि चलो मैं आपको अपने पापा से मिलवाती हूँ बाद में पता लगा कि वो आदमी कोई आम आदमी नहीं था बलकि एक बहुत बड़ा नियूरो सरजन था और उसने सिर्फ 19 रुपे में उसके भाई की सरजरी करी और कुछी दिन बाद वो ठीक हो करके घर बापिस आ गया फिर कुछ दिन बाद वो बच्ची उसका भाई उसके पापा उसकी मम्मी चारों एक साथ बैठे हुए थे और बात कर रहे थे तो उसकी मम्मी ने उसके पापा से पूछा कि अब तो बता दो ये चमतकार आपने किया कैसे तो उन्होंने अपनी बेटी की तरफ देखा और बोले ये चमतकार मैंने नहीं इसने किया है तो यहां पर एक बहुत बड़ी बात है जो हम उस छोटी सी बच्ची से सीख सकते है कि जिन्दगी में कभी-कभी ऐसा होता है कि हमको कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा होता है और हम लोग हिम्मत हार जाते है तब हमारे अंदर एक बच्चा होता है जो कोशिश करने से कभी भी पीछे नहीं हड़ता है वो हार मानने को तयार नहीं होता है क्योंकि उसको नाशब्त समझ नहीं आता है वो बच्चा जिसके लिए कुछ भी नामुम्किन नहीं है क्योंकि वो हर हाल में कोशिश करता ही रहता है